Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं शिमला मिर्च और प्याज की सब्ज़ी। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। अगर आपको शिमला मिर्च खाना पसंद है तो आप मेरे तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो आप इसी तरीके से बनाएँ तो ये आपको बहुत पसंद आएगी। बस एक बार आप बनाकर इसे खाइए मेरे तरीके से तो आप हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि इस तरीके से ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आइए हम देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हमने दो शिमला मिर्च लिए हुए हैं, बड़े साइज़ के शिमला मिर्च हैं और चार प्याज लिया है। आठ प्याज लिया हमने छोटी छोटी। अगर आपको तो मीडियम साइज़ का प्याज लेना है तो आप चार प्याज लें, क्योंकि ये छोटी इसलिए हमने यहाँ पर आठ प्याज लिया हुआ है। और यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज को कट कर लेना है इस तरीके से। और दो टमाटर लिया है हमने, दो से तीन टमाटर ले लेना है मीडियम साइज़ के। और ये दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, उसे छील कर ऐसे कट कर लेंगे। और एक मिर्च है, आपको तीखा नहीं पसंद है तो आप मिर्च को हटा सकते हैं। तो सबसे पहले हमें शिमला मिर्च और प्याज को कट कर लेना है। इस तरीके से हमें शिमला मिर्च को कट करना है। ये देखिए ऐसे कट कर लेना है। आप अपने हिसाब से अगर चाहें तो इसे छोटा बड़ा कर कर सकते हैं इस शिमला मिर्च को। और प्याज को हमें इस तरीके से कट करके इसके ये सारे जो पार्ट होते हैं, लेयर होती हैं, उसे अलग-अलग कर लेंगे ऐसे इस तरह से। तो हमने यहाँ पर शिमला मिर्च और प्याज को तैयार कर लिया है, ये रेडी हो चुके हैं। अब हम एक बर्तन रखेंगे गर्म होने के लिए। बर्तन जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़ा सा एक चम्मच तेल डाल देंगे। और तेल के गर्म होते ही हमें प्याज और शिमला मिर्च को इसमें फ्राई कर लेना है। तो सबसे पहले हमने प्याज और शिमला मिर्च को फ्राई करना है। इस तरीके से हम सब डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज को और ऐसे चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। इस तरीके से ये करीब एक से डेढ़ मिनट में फ्राई हो जाते हैं। तो ये फ्राई हो चुके हैं। हम एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे। इस तरीके से सारे शिमला मिर्च और प्याज को हमें ऐसे निकाल लेना है। अब इस ये देखिए, अब इसी बर्तन में हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे, एक चम्मच के करीब। इस तरीके से हमें फैला देना है तेल को। और इसमें हम ये अदरक, प्याज, लहसुन सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से फ्राई करना है। कुछ सेकंड के लिए ऐसे इसे मिक्स करेंगे।
अब हम टमाटर भी डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसी तरह से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए ढक देना है। एक मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और इसे फिर से मिक्स करेंगे। हमें टमाटर को सॉफ्ट होने तक इसे पका लेना है। तो यहाँ पर टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और प्याज भी, प्याज जो है उसका कच्चापन ख़त्म हो चुका है। तो हमारा ये अदरक, लहसुन, मिर्चा, प्याज अच्छे से पक चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हमें फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे ठंडा कर लिया है। अब इसे एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें ये ट्रांसफ़र करेंगे इस तरीके से और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसका पेस्ट बना लिया है। अब हमने यहाँ पर सेम पैन लिया हुआ है, आप चाहें तो इसे धुल सकते हैं या फिर दूसरा बर्तन ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले ये जीरा डाल दिया है। इसके बाद ये बड़ी वाली इलायची तोड़कर डाल देंगे और एक तेज़ पत्ता इसे तोड़ दिया है हमने, तोड़कर उसे डाल दिया और थोड़े से दालचीनी के टुकड़ा है। अब इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से फ्राई करेंगे और अपना जो हमने पेस्ट बना के रखा हुआ है इसमें डाल देंगे। ये टमाटर, प्याज, लहसुन वाला पेस्ट हमारा जो है इसमें डाल देना है और इसे ऐसे चलाते हुए हमें पकाना है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इसी तरह से मिक्स कर देना है और इसे ढक देंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर, लो फ्लेम पर ही इसे रखना है। और फिर से एक मिनट बाद हमने इसका ढक्कन हटाया और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर हमने मसाले में हल्दी, मिर्च, अगर आप कलर चाहते हैं तो कश्मीरी लाल मिर्च ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने हल्दी, मिर्च और धनिया पाउडर डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। अब इसमें हम ये गरम मसाला और थोड़ा सा जीरे का पाउडर हमने इसमें ऐड किया हुआ है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इसमें ज़्यादा मसाले की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरीके से मिक्स करने के बाद हमें इसे एक मिनट के लिए ढकना है। एक मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और मसाले को अच्छे से ऐसे मिक्स करते हुए हमें पका लेना है इस तरह से। जब तक कि मसाला हमारा अच्छे से तेल ना छोड़ दे, हमें इसे ऐसे पका लेना है। इसके बाद हमने यहाँ पर दही लिया हुआ है। दही को दो चम्मच दही है, इसे अच्छे से फेंट कर इसमें डाल देंगे। दही डालते समय आप फ्लेम ऑफ कर दें, नहीं तो दही फट जाती है। ये देखिए, हमने यहाँ पर फिर से फ्लेम ऑन कर दिया है। इसको मिक्स करने के बाद तो फ्लेम ऑन करके हमें फिर से ढक देना है इस तरह से। एक मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे, फिर से इसे मिक्स करेंगे।
तो यहाँ पर अच्छे से मसाला हमने पका लिया है, ये तेल छोड़ दिया है। अब हम इसे शिमला मिर्च और प्याज को जो फ्राई करके रखा हुआ है इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से ऐसे मिक्स कर देना है। और फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है। तो हमने इसे एक मिनट के लिए ढक दिया था। एक मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से इसे फिर से तेल छोड़ने तक हमें पका लेना है। इस तरह से ये सब्ज़ियाँ अच्छे से पक गई हैं और तेल भी छोड़ दिया है। हमारे सारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है। पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से इसे उबाल आने तक ढक देंगे। तो यहाँ पर उबाल आ गया है। ये देखिए बहुत ही अच्छी दिख रही है हमारी सब्ज़ी और जितनी अच्छी दिख रही खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती है। और यहाँ पर आप कलर चाहते हैं तो कश्मीरी लाल मिर्च आप यहाँ पर ऐड करें। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। तो हमने इसका फ्लेम ऑफ कर दिया है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है। आप इसमें कलर चाहते हैं तो कश्मीरी लाल मिर्च इसमें ज़रूर ऐड करें। ये देखिए जूम करके हमने इसे दिखाया है आपको। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching.